हार है शंकर जैजे शंकर माता कोशलिया की इस जन्मभूमी ग्राम चंदखुरी में विद्यमान है प्राचीन शिव मंदिर, जिसे छमाशी मंदिर के नाम से भी जाना जाता है माता कोशलिया मंदिर से लगभग आदा किलोमेटर की दूरी पर चंदखुरी ग्राम के बाई किनारे पर पतली सडकों को पार करके पटेल पारा में हैं प्राचीन समारक अवस्थित है पुरा तत्व विभाग के अनुसार इस मंदिर का निर्मान लगभग दस्वी और ग्यार्वी शती इस्वी के बीच कल्चुरी कालीन राजावों के द्वारा कराया गया था किन्तु इस मंदिर का अलंग्पूत द्वार तोरन किसी दूसरे विनष्ट होए सुमवंशी मंदिर का है मंदिर की द्वार शाखाओ पर गंगा एवं यमुना नदी देवियों को बेहत सुन्दर धंग से मुर्तियों पत्थरों में तराशा गया है सिर्दर्पल ललाट बिम में गज लक्ष्मी बैठी हुई है जिसके एक और बाली सुग्रीव के मल युद्ध एवं रित्थ बाली का सिर गोध में रखकर विलाप करती हुई तारा का करुंध रिश्य प्रदश्यत है गर्बग्रव में किसी भी प्रकार की कोई प्रतिमा नहीं है नागर शेली में निर्मित ये पच्छरत मंदिर है इसमें मंडप नहीं है मंदर बरिसर में कुछ खंडित प्रतिमा को रखा गया है वह कुछ मूर्ती सामने पेड़ के नीचे हैं इस ग्राम के चौक चराहों में कुछ खंडित प्राचीन प्रतिमा देखने को मिलती हैं संभवत इसी मंदर के अफशेश मालूम पड़ते हैं यह स्मारक पुरा तत्व वेभाग द्वारा संरक्षत स्मारक है इसके बावजूत शासन प्रशासन वा ग्राम वासियों की उदासीनता के चलते मंदर अपनी प्राचीनता खोटी नजर आ रही है यदि ऐसी ही लापरवा ही रही तो कुछ वर्षों के उपरांत यह मंदर पूरी तरह ध्वस्त हो जाएगा